आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
आइए पहले हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में क्या दिया है हमें, एक बीकर है जिसमें कि पानी है और जो कि प्लेस्ड है एक pan of a spring balance पर, और हमें वो रीडिंग है वो शो करा रहा है डब्ल्यू नॉट, और उसमें क्या है, एक लम्प ऑफ शुगर है जिसका मास एम है एंड जो वॉल्यूम है वो बी है, और वो कि सस्पेंडेड है एक थ्रेड से और जो कि एक इंडिपेंडेंट सपोर्ट है। और हमें फाइंड करना है कि, अ, कुछ टाइम बाद जो रीडिंग में क्या चेंज आया, ये हमें फाइंड करना है। हमें क्या दिया है, एक बीकर है जो कि एक स्प्रिंग बैलेंस पैन पर रखा हुआ है जो कि ये है, और हमारा जो दूसरी कंडीशन में ये दिया है कि हमारा ये जो पेन है ये, ये रहा हमारा, और ये हमारे स्प्रिंग पेन है जो कि बीकर है, इसमें पानी है। और हमने क्या किया है, एक इंडिपेंडेंट जो सपोर्ट है उससे हमने क्या करा है, सस्पेंड कराया है एक थ्रेड से शुगर, लंप ऑफ शुगर जिसका मास एम और वॉल्यूम बी है। और हमने देखना है कि ये जब कुछ टाइम बीतने के बाद तो इसमें क्या, इस रीडिंग में क्या चेंजेस आएंगे। और जो इसकी जो रीडिंग है ये है डब्ल्यू नॉट, और ये जो हमारी रीडिंग है ये आई हमें W naught plus F equals to W naught plus W omega upon sigma M G. ये हमारी इनिशियल है। हमने देखा कि W naught naught plus plus F B equals to W naught plus omega upon sigma M G, जो कि हमें इनिशियल दी हुई है। और इसमें क्या है, जो शुगर है जो कम्प्लीटली डिसॉल्व हो गई है और उसकी जो रीडिंग है डिसॉल्व होने के बाद जो रीडिंग है, रीडिंग ऑफ बैलेंस जो कि है W naught plus M G बड़ी है, और जो शुगर है उसका जो डिसॉल्व इन वाटर एंड जो फाइनल रीडिंग आई है उसकी वो भी हमारी यही आई है, और यही हमारे क्वेश्चन का आंसर है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।